नमस्ते साथियों, वर्ष 2024 के अंतर्गत झारखंड एकेडमिक काउंसिल का दसवीं और बारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम से संबंधित आज के इस नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो साथियों, जैसा कि मैंने आप सभी को पिछले वीडियो के अंतर्गत बताया था कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा दसवीं और बारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को पंद्रह अप्रैल से लेकर 20 अप्रैल के बीच में कभी भी पब्लिश कर दिया जाएगा और जिसको लेकर प्रभात खबर के अंदर भी जानकारी पब्लिश किया गया था और बताया गया था कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा जो तैयारी है वो लगभग लगभग पूरी कर ली गई है और किसी भी वक्त अब जो रिजल्ट है उसे पब्लिश किया जाएगा। तो साथियों उसी के तहत आज के डेट में यानी कि 15 अप्रैल 2024 को आज के डेट में जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल की जो रिजल्ट पोर्टल है साथियों, उसे अब प्राइवेट कर दिया गया है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को जो लाइव डिटेल्स है वो यहाँ पर निकाल के दिखा देता हूँ। जैसे साथियों यहाँ पर हम लोग रिजल्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार से मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों यूज़र नेम और पासवर्ड के द्वारा साइन इन करने के लिए हमें कहा जा रहा है। तो दोस्तों ये जो यूज़र नेम और पासवर्ड होता है ये जैक अधिकारियों के पास होता है, उनके द्वारा रिजल्ट को पोर्टल के अंदर अपलोड किया जाता है। और साथियों जो यहाँ पर अपडेट है इसके आधार पर यही बताया जा रहा है कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा जो पोर्टल है उसे अब रिजल्ट अपलोडिंग के लिए दोस्तों प्रोसेस में कर दिया गया है और पोर्टल के अंदर अभी झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा दसवीं और बारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को दोस्तों अपलोड किया जा रहा है। और जैसा कि साथियों प्रभात खबर के उस आर्टिकल के अंदर भी जानकारी पब्लिश की गई थी कि 15 अप्रैल को संभवतः झारखंड एकेडमिक काउंसिल जो है अपने दसवीं बोर्ड के जो परीक्षा परिणाम है उसे जारी कर सकती है और जिसको लेकर ऑफिशियल जानकारी तो अभी तक नहीं निकला है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जैसे हम लोग रिजल्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं पोर्टल ओपन नहीं हो रहा है। और पिछले वर्षों में भी दोस्तों जब ये पोर्टल इस प्रकार से बंद किए जाते होते थे उसका मतलब यही था कि जो रिजल्ट है वो पोर्टल के अंदर अपलोड हो रहा है और किसी भी वक्त अब जो रिजल्ट है उसे स्टूडेंट्स के बीच जो है पब्लिश कर दिया जाएगा। तो साथियों जितने भी विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल के दसवीं और बारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को लेकर, तो साथियों आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि पोर्टल दोस्तों अब जो है प्राइवेट हो चुका है और पोर्टल प्राइवेट होने के बाद मैक्सिमम 48 घंटे के अंदर जो रिजल्ट है वो पब्लिश किया जाता है। और मैक्सिमम टाइम मैंने आप सभी को बताया कि पोर्टल बंद होने के बाद मैक्सिमम 48 घंटे के अंदर रिजल्ट जो है पब्लिश कर दिया जाता है। हो सकता है कि जो दसवीं बोर्ड का परीक्षा परिणाम है वो उसे आज ही पब्लिश कर दिया जाए और जो बारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम उसे 20 अप्रैल को पब्लिश किया जाए। तो साथियों जितने भी विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। बाकी साथियों जैसे ही रिजल्ट पब्लिश की जाती है सबसे पहले अपडेट आपको हमारे चैनल के थ्रू ही आ, किया जाएगा। और यहाँ पर मैं आप लोग को यह भी बताना चाहूँगा, आप झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अंदर बारहवीं या फिर दसवीं बोर्ड के परीक्षा दिए हैं वो हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, ताकि दोस्तों आप सभी के लिए स्पेशल जो वीडियोज़ है वो हमारे चैनल पर अपलोड किया जाए। बाकी साथियों जैसे रिजल्ट पब्लिश होती है सबसे पहले हमारे चैनल पर आपको वीडियोज़ के थ्रू जो है जानकारी अपडेट कर दिया जाएगा। धन्यवाद।